स्वागत है आप सभी का दोस्तों हमारे चैनल स्टड़ी विस्वाती में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे लेशन प्लान नमबर 18 को लेकर के जिसमें आज का सब्जक्ट है मारा कॉमस और टॉपिक है टाइप्स आफ सर्विसेस इसके पिछली वीडियो की बात कीजाए तो हमने लेशन प्लान नमबर 117 को लेकर के बात की थी जो कि आपका सब्जक्ट था कॉमस तो अगर आप यह थर्ड समस्टर में हैं और आप अपने लेशन प्लान तयार कर रहें कॉममस सब्जक्ट के लिए तो इसके लिए आप हमारी वीडियो को, सबसे पहले आपर लेशन प्लान नंबर डालेंगे, आप चाहे तो नम्रिंग कॉपी कर सकते हैं, उसके बार डेट यानि दिनांग, जिस भी डेट को आपर डेट डालेगा, आप डेट कॉपी मत करिएगा, सब्जक्त की बात की जाए तो सब्जक्त में आप कॉम न डिवाइड करके लिख सकते हैं और वाइस आप ऐसे ही चीज़े कॉपी कर लीजेगा डेट को छोड़ करके क्लास की बात की जाए तो क्लास आपकी नाइन्थ है और नाइन्थ क्लास में आज का हमारा टॉपिक है टाइपस ऑफ सर्विसेस तो आज की इस वीडियो में हम इस स्टूडन्स को ठीक है इसमें अप लिखेंगे तो इम्रूब दा स्टूडन्स एबिलिती तो अंड़्सटन्ड दा कॉमर्स सेकेंड पॉइंट रहेगा तो डिवलक नौलेज इंड अंडर्सटनिंग ओफ कॉमर्स थार्ड पॉइंट रहेगा तो इंटेझवे दे सिक आप है अपके जो कि आपके कॉमर्स सबजक्ट से रिलेटेट थे उसके बाद हम देखेंगे इस पैसिफी के यानि विशिश्युच्ट देश्यु स्पैसिफीग के बात की जाए तो इसमें आप टॉपिक से रिलेटेड स्पैसिफीक इंफोर्मेशन देते अपने स्टुडेंट्स को इसमें आप टॉपिक को ध्यान में रखते हुए इन तीनों पॉइंट के बेस पर ही आप स्पेसिफिक इंफोमेशन देते हैं जैसे पहला हो गया कोगनेटिव सेकेंड हो गया आपका एफेक्टिव और थर्ड हो गया साइको मोटर ठीक है तो आपन में देखेंगे आपका टीचिंग एड्स या फिर जिसे आप टीलम या टीचिंग लर्निंग माटेरियल भी कहते हैं इसमें आप टॉपिक को पढ़ाते समय जो भी चीज़े यूज करेंगे जैसे आपने चार्ट पेपर का यूज किया आपने ब्लैक बोर्ट पॉइंटर ड लिखेंगे इसमें आप लिखेंगे इस्टुडेंटेंस हेव प्रिव्य नॉलेच एब्स या बच्चों को इनके विशुछ से समय शामानी जानकारी है तो यह हो गया प्रिवैस नॉलेच जो की बच्चों की विश्य से समय था इसके लिए आप तीन कॉलम बनाएंगे serial number, second रहेगा people teacher activity, third रहेगा students response इसमें आप first question बच्चों से पूछेंगे, name some common disease student response में student answer देंगे fever, typhite or some common disease फिर आप second question बच्चों से पूछेंगे, if you are suffering from fever then to whom will you concert student response में student ने answer किया, we will consult to a doctor फिर आप third question करेंगे, name the activity which is performed by a doctor student response में no response, उनके लिए problematic question हो जाएगा, इस पर आप statement of the problem को लिखेंगे इसमें आप लिखेंगे, students today we will study about types of services ठीक है, तो इससे जो आपका statement of the problem या statement of the aim जिसे आप उद्देश कथन कहते हैं वो आपकी topic से related आएगा, ठीक है, topic है आपका types of services ठीक है, आगे हम इसे में देखेंगे presentation question, presentation questions की बात की जाएगा, तो ये आपके प्रस्तोती करण प्रशन होते हैं आप इने हिंदी में प्रस्तोती करण प्रशन कहते हैं, इनमें आप topic को बताने के लिए एकदम prepare रहते हैं इसमें आप topics related developing questions भी बत्चों से पूछेंगे, उसके बाद lecture method या explanation method का यूज करते हुए पूरे topic को भी समझाएंगे इसके लिए आप 6 column बनाएंगे, serial number, teaching points, people teacher activity 3rd रहेगा, sorry 4th रहेगा, students response 5th रहेगा, teaching method 6 रहेगा, blackboard work तो इस तरह से आप 6 column बनाएंगे, सबसे पहले teaching point में आप developing questions बच्चों से पूछेंगे, आपका first question रहेगा, what is provided to you in a restaurant, ठीक है, student response में student answer करेंगे, we are provided services, फिर यहाँ पर teaching method में आपने question answer method का यूज किया है, क्योंकि आप question कर रहे हैं, आपके student उनका answer दे रहे हैं, फिर आप second question बच्चों से पूछेंगे, name the different types of services, student response में no response, उनकी लिए problematic question हो गया, इस पर आप types of services को explain करेंगे, कि कौन कौन सी services होती है, ठीक है, student response में student are listening carefully, teaching method की बात की जाएँ, तो यहाँ पर आप lecture method यूज करेंगे, क्योंकि आप यहाँ पर explain करने जा रहे हैं, blackboard work की बात की जाए, तो आप business services या social services को show कर सकते हैं, ठीक है, तो आप इन पाइंटों को देख लेजी, आप video post करके as it is copy कर सकते हैं, इसे में हम देखेंगे second developing question, फिर आप second developing question डालेंगे, इसमें आपका first question रहेगा, give an example of business services, student response में student answer देंगे, insurance, यहाँ पर आप question answer method का यू types of services, student response में no response, उनके लिए problematic question आजाएगा, इस पर आप types of services को explain करेंगे, यहाँ पर आपकी पहली है social services और second है आपकी personal services, ठीक है, तो आप इन चीज़ों को देख लीजी, आप video post करके as it is copy कर सकते हैं, student response में student are listening carefully, और यहाँ पर आप lecture method यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, blackboard work में आप ऐसे social services को define कर सकते हैं और personal services को भी, या फिर types बता सकते हैं कि कौन कौन से हैं, business, social और personal, ठीक है, तो आप इन पॉइंटों को देख लीजी, और यहाँ पर जो हमारे presentation question थे, वो complete हो गये हैं, आगी हम इसी में देखेंगे, आपके comprehensive questions यानि जिसे आप बोध प्रशनी या बोध हत्मक प्रशनी कहते हैं, comprehensive questions की बात की जाएं, तो इसमें आप अपने students की mental ability को चेक करने के लिए topic से related कोई भी question पूछ सकते हैं, जैसे किसमें first दिया है, explain the meaning of services, second है, name the types of services, third है, explain any one of them, ठीक है, तो इस तरह से आप comprehensive questions पूछेंगे, और आपके student उनका answer करेंगे, आग ब्लैक बोड समरी की बात की जाएं, तो इसमें आप ब्लैक चार्ट को काट करके, white sparkler pen से चीजें वैसे ही mention करेंगे, जैसे कि आप first page पर करते हैं, date class, subject, topic, period, duration और types of services, आप ऐसे ही दिखा सकते हैं, ठीक है, इसमें आप business service, social service और personal service को दिखा सकते हैं, यानि जो भी आपकी services हैं, उनको दिखा सकते हैं, तो यह हो गया blackboard summary, आगे हम इसे में देखेंगे, inspection work यानि जिसे आप निरिक्षर कारी कहते हैं, inspection work की बात की जाएं, तो इसमें आप class का inspection करेंगे, जब आपके students blackboard work, write कर रहे होंगे, या read कर रहे होंगे, इसमें आप लिखेंगे, teacher is taking around in the class and solving the problems of people, तो यह हो गया आपका inspection work, जिसे आप स्वयम करेंगे, उसके बाद आएगा recapitulatory questions, यानि या आपके पुनरावर्ति प्रेशन होते हैं, इसमें आप पूरे topic का दुबारा से class में revision करवाएंगे, इसके लिए आप topic से related कोई भी question दे सकते हैं, जैसा कि इसमें first दिया है, what do you mean by business services, second question है, what type of services are given by social services, third है, give an example of personal service, ठीक है, तो इस तरह से आप recapitulatory type questions बच्चों से पूछेंगे और पूरे topic का दुबारा से class में revision करवाएंगे, आगे हम इसे में देखेंगे homework क्या नि, जिसे आप ग्रहकारी कहते हैं, homework की बात की जाएं, तो इसमें आप बच्चो को घस से करने के लिए topic से related कोई भी question दे सकते हैं, जैसा कि इसमें दिया है, write the name of services provided to you in day to day life, ठीक है, तो आप चाहें तो recapitulatory type questions भी दे सकते हैं, और यहां पर आपका जो lesson plan number 18 था, वो complete हो गया है, last में आप अपने subjective teacher से ऐसे ही sign कराएंगे हर एक lesson plan पे, इसके next video की बात की है, तो हम बात करेंगे, lesson plan number 19 को ले करके, जिसमें आपका subject रहेगा, commerce और topic रहेगा, वेर हाउसिंग, तो इसे हम next video में cover करेंगे, तो I hope दोस्तों आप सभी को हमारा या वीडियो पसंद आया हो, अगर आपको हमारा या वीडियो पसंद आया है, तो प्लीज हमारे चैनल study व कमेंट के माध्यम से आपके जो भी प्रेशन है, आप उनका उत्तर पूस सकते हैं, और आप चाहें तो मुझे टालिग्राम चैनल पर भी जॉइन कर सकते हैं, मुझे मेरे नाम से study वी स्वाती के नाम से, जहां पर आपको सभी वीडियो का लिंक प्रवाइड करा दिया जात